अगर आपने पिछले फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के असेसमेंट ईयर 2022-23 के लिए अपनी Income tax की रिटर्न को जमा कर दिया है तो अब आपको अपनी ईमेल को चेक कर लेना चाहिए। आपके द्वारा Income tax return को जमा करने के बाद आयकर विभाग उनकी प्रोसेसिंग करता है और जांच करने के बाद सेक्शन 143 वन के अंतर्गत आपको इसकी सूचना दी जाती है। सभी साथियों को नमस्कार, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल गुरुजी में। इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए Bell Icon को प्रेस करके ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन मिल सके। आइए शुरू करते हैं। आपकी ईमेल में अगर आयकर विभाग से इस प्रकार की मेल आ चुकी है तो आपको उसे तुरंत चेक कर लेना चाहिए। आयकर विभाग का ये जो इंटीमेशन लेटर है ये पीडीएफ फाइल के रूप में अटैचमेंट के अंदर भेजा जाता है। आयकर विभाग के द्वारा इस फाइल के ऊपर एक पासवर्ड लगा करके भेजा जाता है ताकि कोई भी अनजान व्यक्ति आपके निजी डाटा को ना देख सके। इस फाइल को खोलने के लिए पासवर्ड का जो फॉर्मेट है वो इस प्रकार से है। इसमें सबसे पहले स्मॉल लेटर्स में आपको अपना पैन नंबर लिखना है और उसके बाद आपको अपनी जन्मतिथि D D M M Y Y Y Y के फॉर्मेट में लिखनी है। एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं कि जो पासवर्ड बनेगा वो इस प्रकार से होगा। इसके लिए इस पैन नंबर के इन सारे लेटर्स को स्मॉल में लिखा जाएगा और इसके आगे डेट ऑफ बर्थ को इस फॉर्मेट में लिखा जाएगा। इन दोनों का कॉम्बिनेशन ही इस इंटीमेशन लेटर को खोलने के लिए पासवर्ड होता है। आयकर विभाग के द्वारा जो इंटीमेशन दी जाती है वो तीन प्रकार की होती है। इसमें पहली है नो पेमेंट ड्यू की, यानी कि इसमें ना तो कोई रिफंड होता है और ना ही Income tax की कोई डिमांड होती है। दूसरे प्रकार की इंटीमेशन है रिफंड के अमाउंट की और तीसरी इंटीमेशन है Income tax के डिमांड की। इन इंटीमेशन को देने के लिए आयकर विभाग के द्वारा तीन प्रकार की कलर स्कीम का प्रयोग किया जाता है। पहली कलर स्कीम है ब्लू कलर की, जो कि नो पेमेंट ड्यू की सूचना देने के लिए प्रयोग की जाती है। दूसरी कलर स्कीम है ग्रीन कलर की, जो कि रिफंड की सूचना देने के लिए प्रयोग की जाती है। और तीसरी कलर स्कीम है रेड कलर की, जिसका प्रयोग Income tax की डिमांड की सूचना देने के लिए किया जाता है। यह आपके सामने आयकर विभाग के द्वारा Income tax की डिमांड के लिए इंटीमेशन लेटर का एक सैंपल है। यह इंटीमेशन लेटर हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको दिया जाता है। इसमें सबसे पहले आपकी जनरल इन्फॉर्मेशन होती है, जिसमें आपका नाम है, एड्रेस है, फ़ोन नंबर है, आपका पैन नंबर और असेसमेंट ईयर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर Income tax के डिमांड की राशि को लिखा गया है। इसके बाद आपकी ITR की समरी यहाँ पर दी गई है। इसके बाद यहाँ पर आपने अपनी ITR में जो डाटा सबमिट किया था उसकी सारी डिटेल इसमें दी गई है। इसमें हर सूचना के सामने दो कॉलम होते हैं। इसके पहले कॉलम में वो राशि दी गई है जो आपने अपनी ITR में भरी थी। दूसरे कॉलम में आयकर विभाग की कैलकुलेशन के अनुसार जो राशि बनती है उसको यहाँ पर दिया गया है।
इन सभी राशियों को आपको इन दोनों कॉलम में एक दूसरे से मिलान कर लेना है और यह देखना है कि आयकर विभाग के द्वारा आपकी किस राशि को सही नहीं माना गया है। जैसा कि हम यहाँ इस एग्जाम्पल में देख रहे हैं कि सेक्शन 89 के अंतर्गत इस ITR में बारह हजार रुपये को क्लेम किया गया था, लेकिन आयकर विभाग ने अपनी कैलकुलेशन में यहाँ पर जीरो दिखाया है, जिसके कारण टोटल टैक्स जो बन रहा है वो दोनों कॉलम में डिफरेंट हो गया है। तो इन दोनों राशियों के अलग-अलग हो जाने के कारण आयकर विभाग के द्वारा सेक्शन 143(1 के अंतर्गत रेड कलर का इंटीमेशन आपको भेजा गया है और आपको बैलेंस टैक्स के डिमांड की सूचना दी गई है। सेक्शन 143(1 के अंतर्गत मिलने वाले डिमांड लेटर पर हमें अपना जवाब Income tax की वेबसाइट पर ऑनलाइन जमा करना होता है और इस वेबसाइट का एड्रेस है income tax dot G O V dot I N. ये हमारे सामने Income tax की वेबसाइट का होम पेज खुल गया है। इसमें सबसे पहले हम अपने अकाउंट में लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए यहाँ पर ये बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम अपना पैन नंबर भरेंगे और इसके बाद पासवर्ड भरकर कंटिन्यू करने पर हमारे सामने ये डैशबोर्ड खुल जाता है। आयकर विभाग के द्वारा भेजे गए Income tax के डिमांड नोटिस पर अपना जवाब दाखिल करने के लिए यहाँ पर पेंडिंग एक्शंस का ये लिंक दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इसके नीचे ये जो बॉक्स आता है इसमें रेस्पॉन्स टू आउटस्टैंडिंग डिमांड के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये रेस्पॉन्स टू आउटस्टैंडिंग डिमांड का पेज आपके सामने खुल गया है। आउटस्टैंडिंग डिमांड पर रेस्पॉन्स को सबमिट करने के लिए यहाँ पर सबमिट रेस्पॉन्स का ये बटन दिया गया है, इस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। आउटस्टैंडिंग डिमांड पर आपको अपना रेस्पॉन्स सबमिट करने के लिए यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें पहला ऑप्शन है डिमांड इज करेक्ट, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि Income tax की जो डिमांड आपके सामने रखी गई है आप उस डिमांड से सहमत हैं। और दूसरा ऑप्शन है disagree with the demand either in part और इन फुल, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि आयकर विभाग ने आपके ऊपर जो Income tax की डिमांड की है आप उस डिमांड से पूरी तरह से या आंशिक रूप से सहमत नहीं हैं। आइए अब इन दोनों ऑप्शंस को एक-एक करके समझने का प्रयास करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम डिमांड इज करेक्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेते हैं। डिमांड इज करेक्ट वाले पहले ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर एक डिस्क्लेमर दिया गया है जिसके सामने ये बॉक्स बना हुआ है, इसके ऊपर आपको टिक करना है। इस डिस्क्लेमर में दिया गया है कि एक बार आपने डिमांड इज करेक्ट के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लिया तो बाद में आप डिमांड से डिसएग्री नहीं कर पाएंगे। अगर आप पहले वाले ऑप्शन डिमांड इज करेक्ट को सेलेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन होते हैं।
इसमें पहला ऑप्शन है नॉट पेड येट, यानी कि आप डिमांड को सही तो मान रहे हैं, लेकिन उसका भुगतान अभी तक आपने नहीं किया है। और दूसरा ऑप्शन है yes already paid and challan has C I N, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि आप इस डिमांड को सही मानते हैं और इस डिमांड में जिस राशि को जमा करने के लिए आपको कहा गया है, आपने उस राशि को पहले ही जमा कर दिया है। यहाँ पर पहले हम नोट पेड येट के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेते हैं, यानी कि हमने डिमांड की जो राशि है उसको अभी तक जमा नहीं किया है, तो उस राशि को किस प्रकार से जमा किया जाएगा आगे अब हम उसको देखते हैं। नोट पेड येट के ऊपर क्लिक करने के बाद नीचे पे नाउ का ये बटन दिया गया है, इस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। पे नाउ के बटन को क्लिक करने के बाद यहाँ पर पेमेंट के लिए दो ऑप्शन दिए गए हैं। पहले ऑप्शन में कोटक महिंद्रा बैंक और फेडरल बैंक का लिंक दिया गया है और इन दोनों बैंक के अलावा अगर इस लिस्ट में दिए गए किसी और बैंक से आपको पेमेंट करना है तो यहाँ पर ये जो दूसरा ऑप्शन है अदर बैंक्स का, इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे और कंटिन्यू के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के बाद ये एनएसडीएल का ई पेमेंट ऑफ टैक्सेस का पेज आपके सामने खुल जाता है, जिसमें यहाँ पर अलग-अलग प्रकार के चालान दिए गए हैं। इसमें यहाँ पर दूसरे नंबर पर ये non T D S oblique T C S का हेडिंग दिया गया है। इसके नीचे चालान number I T N S two eight zero दिया गया है। इस चालान के माध्यम से आपको आउटस्टैंडिंग टैक्स के अमाउंट का ऑनलाइन पेमेंट करना है। इसके लिए यहाँ पर नीचे प्रोसीड का बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। चालान को जमा करने से पहले आपको ये कंफर्म कर लेना है कि जो चालान नंबर है वो I T N S दो सौ अस्सी है। इस चालान में सबसे पहले टैक्स एप्लीकेबल के अंदर आपको दूसरे वाला जो ऑप्शन है income tax other than companies, इसको सेलेक्ट कर लेना है। इसका कोड दिया गया है जीरो जीरो टू वन। इसके बाद यहाँ पर दूसरा ऑप्शन दिया गया है टाइप ऑफ पेमेंट का। इसमें यहाँ पर आठवें नंबर पर दिया गया है टैक्स ऑन रेगुलर असेसमेंट, जिसका कोड है फोर जीरो जीरो। इसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद मोड ऑफ पेमेंट में आप नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड से अपने पेमेंट को कर सकते हैं। इस बॉक्स में यहाँ आपको अपना पैन नंबर भरना है और इसके नीचे असेसमेंट ईयर में 2022-23 को सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना address, pin code, email ID और मोबाइल नंबर को भरना है और नीचे इस बॉक्स में ये जो कैप्चा कोड दिया गया है इस कोड को इस बॉक्स में भर देना है। इसके बाद यहाँ प्रोसीड का बटन दिया गया है, इस प्रोसीड के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और जो भी आपकी आउटस्टैंडिंग डिमांड का अमाउंट है उस अमाउंट का ऑनलाइन पेमेंट कर देंगे। ऑनलाइन पेमेंट के सक्सेसफुली पूरा हो जाने के बाद आपके सामने इस चालान की एक रिसिप्ट जनरेट होगी, जिसका फॉर्मेट इस प्रकार से आएगा। चालान की इस रिसिप्ट को आपको पीडीएफ फाइल के रूप में डाउनलोड कर लेना है। इस चालान की जो डिटेल है वो आपके रेस्पॉन्स में भरी जानी है और इस चालान की कॉपी को भी आपके रेस्पॉन्स में अपलोड किया जाएगा।
आइए अब दूसरे वाले ऑप्शन को देखते हैं जिसमें दिया गया है yes already paid and challan has C I N. यहाँ इसके ऊपर क्लिक करने पर हमारे सामने ये ऐड चालान डिटेल्स का बटन आ जाता है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमारे सामने चालान की डिटेल्स को ऐड करने का पेज ओपन हो जाता है। इसमें जो पहला पॉइंट दिया गया है वो है टाइप ऑफ पेमेंट। इसमें हम outstanding demand regular assessment tax को सेलेक्ट कर लेंगे। दूसरे बॉक्स में यहाँ पर डिमांड के अमाउंट को भरा जाना है। जैसा कि हमने अपने एग्जाम्पल में लिया था कि जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट है वो बारह हज़ार रुपये है, तो इस आउटस्टैंडिंग अमाउंट की जो डिमांड की गई है इस बारह हज़ार रुपये को यहाँ पर दूसरे बॉक्स में भर देंगे। चालान के ऊपर यहाँ पर ये बी एस आर कोड दिया गया है, इस बी एस आर कोड को यहाँ पर तीसरे बॉक्स में भर देंगे। यहाँ पर ये चालान पर सीरियल नंबर दिया गया है, इस सीरियल नंबर को यहाँ पर इस बॉक्स में भर देंगे। इसके बाद चालान पर ये पेमेंट की डेट दी गई है, इस डेट को यहाँ पर डेट ऑफ पेमेंट के कॉलम में फिल कर देंगे। इन सभी डिटेल्स को अपने चालान की डिटेल्स से अच्छी तरह से चेक करने के बाद इस चालान की पीडीएफ फाइल को अपलोड किया जाना है। इस फाइल को अपलोड करने के लिए यहाँ पर अटैचमेंट का बटन दिया गया है, इस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। चालान को अपलोड करने के लिए जो पीडीएफ फाइल का मैक्सिमम साइज दिया गया है उसकी लिमिट पाँच एम बी की है। चालान की पीडीएफ फाइल जब अपलोड हो जाती है तो उसके बाद उस फाइल का नाम यहाँ पर शो होने लगता है। इस सारी डिटेल को सेव करने के लिए यहाँ सेव के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। इस सारी इन्फॉर्मेशन के सेव हो जाने के बाद नीचे सबमिट का बटन दिया गया है, इस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। सबमिट करने के बाद यहाँ पर एक मैसेज आपके सामने आता है जिसमें ये बताया गया है कि आपका रेस्पॉन्स सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। इसी के साथ यहाँ पर ट्रांजैक्शन आईडी भी दी गई है जिसको आपको नोट कर लेना है, जो फ्यूचर रेफरेंस के लिए आपके काम आएगी। इसके बाद यहाँ पर ओके का बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। आइए अब आउटस्टैंडिंग डिमांड पर दूसरे ऑप्शन को देखते हैं। दूसरा ऑप्शन है disagree with demand either in full or part, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। डिसएग्री विद डिमांड के ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर वो रीज़न भी बताने होंगे जिन रीज़न के आधार पर आप इस डिमांड से सहमत नहीं हैं। इसके लिए यहाँ पर ऐड रीजंस का ये बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके सामने एक लिस्ट आ जाती है जिसमें से आप अपने ऊपर लागू होने वाले सही ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आप इस लिस्ट में से एक से ज़्यादा ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे अप्लाई का बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अप्लाई के बटन को क्लिक करने के बाद आपने इस लिस्ट में से जिन जिन रीजन्स को सेलेक्ट किया था वो सभी रीजन्स यहाँ पर इस बॉक्स में आपको दिखाई देने लगते हैं। इसके बाद आपने जितने भी रीजन्स यहाँ पर सेलेक्ट किए हैं इन सभी रीजन से संबंधित जानकारी आपको सबमिट करनी है।
इसके लिए आपको इन रीजन्स का जो बॉक्स दिया गया है, इस बॉक्स के ऊपर क्लिक करेंगे और जो भी इस रीजन से संबंधित जानकारी आपसे ली जा रही है, उस जानकारी को इसमें भर देंगे। इसके संबंध में सारी जानकारी को भरने के बाद इसको सेव कर देंगे। यहाँ पर खास ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप आउटस्टैंडिंग अमाउंट की जो डिमांड की गई है, मान लीजिए वो बारह हज़ार रुपये की है, उसमें से आप चार हज़ार रुपये को तो आप एग्री कर रहे हैं और आठ हज़ार रुपये को डिसएग्री कर रहे हैं, तो चार हज़ार रुपये को आपको जमा कर देना होगा। उस अमाउंट को ऑनलाइन जमा करने के लिए यहाँ पर पे नाउ का ये बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद यहाँ पर सबमिट का ये बटन दिया गया है, इस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद ये मैसेज बॉक्स आपके सामने आ जाएगा, जिसमें आपको अपने रेस्पॉन्स को कंफर्म करना है। इसके लिए यहाँ कंफर्म का बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। कंफर्म करने के बाद यहाँ पर एक मैसेज आपके सामने आएगा, जिसमें ये बताया गया है कि आउटस्टैंडिंग डिमांड पर आपका रेस्पॉन्स सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। यहाँ पर इसमें ये ट्रांजैक्शन आईडी दी गई है, जिसको आप फ्यूचर रेफरेंस के लिए नोट करके रख लेंगे और नीचे ओके का बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। आपने इस वीडियो को आखिर तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। नमस्कार।